दोस्तों, आपका स्वागत है technology updates के एक नए एपिसोड में। सबसे पहली जो रिपोर्ट निकल कर आ रही है वो अमेरिका और कनाडा से निकल के आ रही है कि वहां पर एक्चुअली में UFO पाए गए हैं और उड़ाए भी गए हैं। देखो, पहले अमेरिका के एयर स्पेस पर एक अनआइडेंटिफाइड ऑब्जेक्ट पकड़ी गई थी जो कार के बराबर बड़ी थी, जिसकी अजीब सी शेप थी, उसमें से ऐसे स्ट्रिंग से निकल रहे थे। एग्जैक्टली पता नहीं लगा पाए कि वो है क्या, लेकिन जो उनके फाइटर प्लेन्स हैं उनको आदेश दिया गया कि जाके उसको उड़ा दो। उसका मलबा नहीं मिला। कनाडा के एयर स्पेस में भी एक ऐसा पेंटागन शेप की एक चीज मिली जहां पर जिसे उड़ाने का आदेश दे दिया गया वहां के प्राइम मिनिस्टर के द्वारा, तो वो उड़ा दिया गया, लेकिन उसका मलबा भी नहीं मिला, तो ये पता नहीं लगाया जा सका है कि वो क्या है। ध्यान दें कि ये पहली बार नहीं हो रहा है, पिछले हफ्ते में ये तीसरी बार ऐसी चीज है जो कनाडा और अमेरिका के एयर स्पेस में ऐसी चीजें मिली है। ये एयर स्पेस के उस लेवल पे मिल रही हैं जहां पर जो प्राइवेट प्लेन्स हैं जो उड़ते हैं, तो ये प्राइवेट प्लेन्स की सिक्योरिटी को देखते हुए उनके लिए बहुत ज्यादा ये इशू हो सकता है, क्योंकि सरकार को बताए बिना आप उस एयर स्पेस में हवाई जहाज नहीं उड़ा सकते। ऐसा नहीं होता है कि आप किसी भी देश के ऊपर से अपना प्लेन लेके गुजर जाओगे without informing the correct authority. हमारे यहाँ भी ऐसा होता है, जब अथॉरिटी नहीं है, आप नहीं आ रहे हो रडार पे और आप ऐसे ही उड़ा के ले जा रहे हो, तो आपको, और मिलिट्री के ऊपर से ले जा रहे हो तो भाई आपको उड़ा दिया जाएगा, नो मैटर आप कौन हो। <laughs> तो ये चीजें हैं। तो पहले भी ऐसा हुआ था, तो ये पता लगाया गया था कि जो चाइनीज स्पाई वेदर बलून्स हैं या चाइनीज स्पाई प्लेन्स हैं जो उस लेवल पे उड़ते हैं, बट इस चीज को जो ये हफ्ते में हुई है इसे ये नहीं बताया गया है कि ये चाइनीज एयर बलून्स थे। ये क्या था कोई नहीं जानता। ये 30 से 35 की स्पीड से उड़ रहे थे और कांस्टेंट स्पीड से उड़ रहे थे। इनकी जो आकृति थी वो भी बहुत अनआइडेंटिफाइड थी, ऐसी पहली कोई भी चीज नहीं देखी गई है। अभी इसके ऊपर खुलासा होना बाकी है कि एग्जैक्टली क्या था, लेकिन हाँ कुछ तो है। अब देखो, एक सवाल भी उठता है कि अमेरिका और कनाडा में ही क्यों UFO दिखते हैं, हमारे यहाँ इनको क्या, क्यों कोई दिक्कत है क्या? और दुनिया को भी बता, बचाना होता है सुपर हीरोज को, तो अमेरिका की, अमेरिका के लोगों को ही क्यों बताते, बचाते, इंडिया वालों पे कोई, कोई वो नहीं आता क्या, एशिया में कुछ नहीं है? ये थोड़ा फनी बातें हैं, लेकिन ये सच बात है कि UFO पाया गया और उड़ाया भी गया है। अब बढ़ते हैं अगली न्यूज की तरफ। व्हाट्सएप काम कर रहा है एक नई फंक्शनैलिटी के ऊपर। देखो, हम व्हाट्सएप के इतने अपडेट है ना कि अगर हम सिर्फ व्हाट्सएप को ही कवर करते रहे ना तो हमारा ये सीरीज बढ़िया चलती रहेगी, <laughs> लेकिन हम ज्यादा करते नहीं है। तो व्हाट्सएप में क्या है कि 100 इमेज भेजने की कैपेबिलिटी आने वाली है। अभी क्या है, शायद आप 30, 31 या कितनी फोटो भेज सकते हो एक बार में, बट वो काम कर रहा है कि एक बार में आप 100 फोटो भेज सकते हो और उसकी क्वालिटी एडजस्ट करके भी भेज सकते हो, फुल क्वालिटी में भी भेज सकते हो। तो पूरी की पूरी अगर ट्रिप की फोटो एक बार में भेजनी है तो ये आपके लिए अच्छी खबर हो सकती है। अब बढ़ते हैं अगली न्यूज की तरफ। दोस्तों, आपको पता है आजकल हैकिंग कितनी ज्यादा बढ़ गई है, मोबाइल में वायरसेस कितने आ रहे हैं, कितनी शेडी वेबसाइट्स हैं जो ऐसी स्क्रिप्ट रन करती हैं जो आपके मोबाइल की सिक्योरिटी को खराब कर देती है। आप मानेंगे नहीं, लेकिन इस वक्त आप ये वीडियो देख रहे हैं ना, इस वक्त भी बहुत सारे लोगों के मोबाइल में वायरस आ रहा होगा, उनके सिक्योरिटी ब्रीचेस हो रही होंगे। और उसी से बचने के लिए आज मैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट लेकर आया हूं। इसका नाम है Net Protector MOBILE SECURITY. NPAV का ये एक प्रोडक्ट है MOBILE SECURITY, जो कि पिछहत्तर रुपए में आ जाता है दोस्तों। पिछहत्तर रुपए में आजकल पिज्जा तक नहीं आता, और यहां पर आपको मोबाइल एंटीवायरस मिल रहा है। ये मोबाइल एंटीवायरस है, इसके क्या-क्या फीचर हैं? तो इसके फीचर हैं, वायरस स्कैन कर सकता है, आपके मोबाइल में कोई भी मैलवेयर वगैरह, कोई भी वायरस वगैरह आएगा वो स्कैन कर देगा, और वेबसाइट ब्लॉक भी करता है। ऐसी वेबसाइट्स जो मैलवेयर देती हैं, फालतू के जो you know script वगैरह आ जाती हैं जिससे हैक होने का डर होता है, ये उससे भी आपको बचाता है। इसमें स्पेस एनालाइजर है ताकि आपके मोबाइल में आप स्पेस और ज्यादा एनालाइज करके और फ्री कर सको, डुप्लीकेट फाइल्स वगैरह आप रिमूव कर सकते हैं, तो वो बहुत अच्छी बात है। अगर आपके फोन में रैम की जो इशू हो रहा है, वो हैंग हो रहा है, तो इसमें रैम बूस्टर भी आपको मिलता है, तो ये बहुत अच्छी चीज है। आप इसे ट्राई कर सकते हैं और आप अपने दोस्तों को, अपने लव्ड वंस को गिफ्ट कर सकते हैं। इसकी सारी जानकारी इसको लेने की सब डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये एक स्पॉन्सर्ड वीडियो है, सो मेक श्योर आप मेरे स्पॉन्सर को, NPAV को जरूर ट्राई करें और अपने लव्ड वंस को सिक्योरिटी गिफ्ट करें। आज वैलेंटाइन डे है दोस्तों, हैप्पी VALENTINES DAY. तो chat GPT का इस्तेमाल करके लोग VALENTINES DAY के लिए लव लेटर लिख रहे हैं और एक स्टडी हुई है जिसमें ये बताया गया है कि सत्तर प्रतिशत लोग ये बता ही नहीं पाए कि जो लव लेटर लिखा गया है वो एक्चुअली chat GPT ने लिखा है। मतलब लोग गर्लफ्रेंड बनाने के लिए, गर्लफ्रेंड को इंप्रेस करने के लिए chat GPT का इस्तेमाल कर रहे हैं। खबर यह भी आ रही है कि भारत सरकार भी chat GPT को इस्तेमाल करने वाली है एसेंशियल सर्विसेज या जो भी व्हाट्सएप के जरिए लोगों को इन्फॉर्मेशन देने के लिए। जैसे बहुत सारे चैटबॉट वगैरह बनाए जाते हैं ना व्हाट्सएप पे, सरकार के होते हैं, दिल्ली के बने थे कोविड को लेकर, दिल्ली का एक वो चैटबॉट बना था जिसपे आप हाई लेके भेज दो तो दिल्ली की गाइडलाइंस और वो सारी चीजें मिल जाती थी। सरकार भी व्हाट्सएप के जरिए लोगों को इन्फॉर्मेशन देने के काम करती है, तो उसको chat GPT भी उसमें डाला जाएगा ताकि स्मार्ट तरीके से लोगों को असिस्ट किया जा सके। chat GPT एक ऐसा टूल बन के चल, चल रहा है जो सबको ही अपनाना चाहते हैं, या तो कोई वैसा टूल बनाना चाहते हैं या तो एग्जैक्टली उसे इस्तेमाल करना चाहते हैं। गर्लफ्रेंड बनाने से कह लो, गवर्नमेंट से लेके कह लो, आजकल सब जगह इसका बोलबाला चल रहा है। भारत में Twitter Blue जो सब्सक्रिप्शन वाली सर्विस है वो लॉन्च हो चुकी है। देखो भारत में ना हमारे उम्र के लोग एक तो twitter ज्यादा यूज करते नहीं, क्योंकि वहां दोस्त नहीं बनते ना दोस्तों, तो वहां गर्लफ्रेंड भी नहीं बनती। अब वो देखो बहुत रेयर ही लोग होंगे जो रिश्ते अपने twitter पे बनाते होंगे, बट हमारे यहाँ इतना बोलबाला twitter का नहीं है। लेकिन twitter पे जो पेड सब्सक्रिप्शन है वो नौ सौ पे, नौ सौ रुपए प्रति महीना, मतलब पूरी दुनिया में सबसे महंगा अगर Twitter Blue कहीं पर पड़ रहा है तो मेरे हिसाब से भारत में नौ सौ रुपए कुछ या आठ सौ रुपए कुछ देने पड़ेंगे। और जो वेब वाला सब्सक्रिप्शन है वो पाँच सौ कुछ रुपए का है। इसमें अगर आप साल का लोगे तो छह हजार या पांच हजार कुछ का पड़ेगा। मुझे नहीं पता कौन लोग हैं जो twitter के ब्लू सब्सक्रिप्शन को या ब्लू टिक रखने के लिए या एक्स्ट्रा कैरेक्टर लेने के लिए या एल्गोरिदम में थोड़ा सा अप होने के लिए इतना पैसा देंगे। हाँ, ये न्यूज़ चैनल्स हो सकते हैं, कोई बिजनेस एंटिटी हो सकती है, लेकिन किसी इंडिविजुअल और पर्सनल यूजर को इतना पैसा देना मुझे तो समझ नहीं आता है। बट जो भी है भाई, अब twitter पैसे ले रहा है आपसे इन सारी चीजों के। अब बढ़ते हैं आगे। वैलेंटाइन डे को देखते हुए jio कुछ बदलाव लाया है। 87 जीबी डेटा एक्स्ट्रा मिल रहा है कुछ सेलेक्टेड प्लान्स में, और एक फ्री मैकालू टिक्की बर्गर भी मिल रहा है। फ्लाइट्स में सात सौ रुपए तक का ऑफ मिल रहा है। तो ये सारे ऑफर हैं। हालांकि ये कोई बहुत बड़े ऑफर नहीं है, बट हाँ, VALENTINES DAY को देखते हुए कुछ एक्स्ट्रा डेटा का ऑफर मिल रहा है। और सेम वी में, वोडाफोन आइडिया में भी आपको VALENTINES DAY के ऊपर कुछ ऐसे एक्स्ट्रा जीबी मिलने के चांसेस हैं। तो अगर आपको रिचार्ज कराना है तो आप आज के दिन करा सकते हो, यहाँ पर आपको कुछ एक्स्ट्रा ऑफर मिल जाएंगे। और ये कोई स्पॉन्सर्ड पोस्ट नहीं है, जस्ट ये एक न्यूज़ है तो मैंने आपको बता दी। अगली और आखिरी न्यूज़ जिसके बारे में मैं थोड़ा मैं डिसअपॉइंटमेंट भी बताना चाहता हूं और थोड़ा वैसे ही बात करना चाहता हूं। वीवो का शायद कोई नया फोन आ रहा है, मैं जरा चेक कर लेता हूं कौन सा आ रहा है। और ये मैं पता है क्यों बोल रहा हूं, मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि इस तरह की बातें मैं क्यों कर रहा हूं। वीवो का वी ट्वेंटी सेवन आ रहा है, तो सागर भाई आपको ये चेक करने की जरूरत क्यों पड़ रही है और ये सब क्यों? देखो मैं आपको बता दूं, वीवो ये जो वी सीरीज है ना, ये मुझे ये लगता है कि आलू गाजर मटर की तरह लॉन्च करती है। मैंने Vivo V twenty one five G लिया था, ये फोन फाइव जी था, और मैंने जब लिया था तो भारत में फाइव जी नहीं आया था। ये फोन मेरा गिर के थोड़ा सा टूट गया और ये फोन थोड़ा पुराना हो चुका है, और मेरा फाइव जी खरीदा हुआ फोन भी पुराना हो गया, लेकिन भारत में फाइव जी आया नहीं। क्या साल भर में कोई फोन आउटडेटेड होता है? नहीं होता है। लेकिन ये वीवो के जो वी सीरीज है ना, ये इतनी फटाफट आती है कि जो पुराना वाला डिवाइस है वो पुराना लगने लगता है। मतलब वो पुराना नहीं होता, नए आ जाते हैं तो पुराना फील होता है। तो ये कोई बहुत बड़ी न्यूज नहीं है कि Vivo V27 आ गया, लेकिन ये बहुत बड़ी न्यूज है कि वीवो के फोन बहुत जल्दी जल्दी आते रहते हैं, और जब नया फोन आता है तो पुराने फोन की जो वैल्यू है एक ओरिजिनल ओनर को बहुत लो लगने लगती है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे मैंने ये फोन लिया, ये अभी नया है, ये कंपनी इसके सक्सेसर दो महीने बाद ही लॉन्च कर देती है, तो लोग उसे भी होल्ड करेंगे। तो एक लेटेस्ट फोन होल्ड करने की जो सेटिस्फैक्शन है ना, वो कहीं ना कहीं लोगों के दिमाग में खत्म होने लगती है। ये भी एक फैक्टर जो कंपनियों को सोचना चाहिए। इससे क्या होता है कि किसी एक मॉडल की वैल्यू दो महीने तक बहुत अच्छी है, लेकिन उसका लेटेस्ट मॉडल आ जाने के बाद वो इतना अच्छा फील नहीं होता। बहुत सारे लोगों को मैंने ये सर्वे किया है और ऐसा लोग फील करते हैं। तो मेरी नज़र में ये फ़ोन इतने अच्छे नहीं होते क्योंकि इनकी कोई यूनिकनेस नहीं है, और इनके मतलब जब ये लॉन्च होते हैं तो इनको दुनिया का सबसे बेटर फ़ोन बोलते हैं, बेस्ट फ़ोन बोलते हैं। दो महीने बाद ही नया मॉडल आ जाता है और इसके बारे में लोग भूल जाते हैं। ये इसी के साथ मैं अपनी ये टेक्नोलॉजी की उसको खत्म करता हूं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन एथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं जो आसान भाषा में आपको एथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.